और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना missi roti जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी, थोड़ी सामग्री के द्वारा बन जाती है। एक बार आपने इस रोटी को बना लिया, इस रोटी का स्वाद बहुत अच्छा होता है, फिर आप इसको ब्रेकफास्ट, लंच या फिर डिनर में बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली रोटी है, एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलके बनाना शुरू करते हैं missi roti. सबसे पहले missi roti का हमने आटा गूंथ के तैयार कर लेना है। इसके लिए डेढ़ कटोरी हमने बेसन लिया है। बेसन आप कोई भी ले लीजिए जो भी आपके पास उपलब्ध हो। साथ ही साथ एक कटोरी इसके अंदर हमने गेहूं का आटा रखा है। अगर रेशियो की बात करें तो हमने डेढ़ कटोरी बेसन लिया है और उसके अंदर एक कटोरी आटा डाला है। missi roti बनाने में बेसन की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होती है और आटे की मात्रा थोड़ी सी कम होती है। इस तरह पहले ड्राई ही इन सारी सामग्री को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद इसके अंदर दो पिंच के करीब हमने हल्दी पाउडर डाल दिया। स्वाद के अनुसार आधा टेबल स्पून से थोड़ा सा कम इसके अंदर हमने नमक डाल दिया। आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने अजवाइन डाल दिया और एक टेबल स्पून धनिया लिया था, उसको दरदरा कूट के तैयार कर लिया और उसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। इसके अंदर थोड़े से हमने हरे मसाले डाल दिए। दो पीस हमने मिर्ची ली थी, एकदम बारीक टुकड़ों में इसके काट के डाल दिया। एक मीडियम साइज की प्याज को भी हमने बारीक टुकड़े में काट के रखा था, इसको डाल देते हैं। तीन से चार टेबल स्पून इसके अंदर हमने धनिया पत्ता डाल दिया। अब इसके अंदर दो टेबल स्पून मेल्टेड desi ghee डाल लीजिए, बटर डाल लीजिए या फिर रिफाइंड डाल लीजिए। डालने के बाद पहले इन सारी सामग्री को हमने ड्राई अच्छी तरह से मिला के तैयार कर लेना है और मिलाने के बाद इसके अंदर थोड़े थोड़े पानी को डालते जाते हैं और इसको आटे को गूँथ के तैयार कर लेते हैं। इसके अंदर बेसन है, एक बारगी में बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा क्योंकि बेसन पानी को कम सोखता है। अब इसके अंदर थोड़े थोड़े पानी को डालते जाते हैं, अच्छी तरह से इसको मसल के गूँथ के तैयार कर लेंगे। इसका आटा थोड़ा सा टाइट गूँथ के तैयार करना चाहिए। और इस तरह देखिए आटा गूँथ के तैयार हो गया। अब आटे को हल्का सा मसलते हुए गूँथ के तैयार कर लेना है क्योंकि जितना बढ़िया आप आटे को मसल के गूँथ के तैयार करेंगे रोटी उतनी बढ़िया इसकी बन के तैयार होती है। और इस तरह देखिए आटा गूँथ के तैयार हो गया। आटा को ढक के लगभग 10 से 15 मिनट के लिए रख देते हैं जिससे अच्छी तरह से सेट हो जाए। आटा को ढक के रखे हुए लगभग 15 मिनट हो गया है। अब इसकी रोटी बनाना शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार आटे को अच्छी तरह से मिला लीजिए और मिलाने के बाद थाली के अंदर थोड़ा सा हमने सूखा आटा निकाल लिया। मीडियम साइज़ की एक लोई को बना के तैयार कर लिया, पेड़े शेप में बन गया। इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा के और चकली बेलन की सहायता से इसको रोटी की तरह बना के तैयार कर लेते हैं। इसकी रोटी बहुत ज़्यादा मोटी नहीं, बहुत ज़्यादा पतली नहीं, मीडियम साइज़ की बनती है। और इस तरह देखिए रोटी बन के तैयार हो गई। आपको दिखा देते देखिए इस तरह से रोटी हमने बना के तैयार कर ली है। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी रोटियों को भी हमने बना के तैयार कर लेती हैं।
एक दूसरा पीस इसके अंदर से हमने निकाला, उसके ऊपर थोड़ा सूखा आटा लगा के इसको भी रोटी की तरह बना के तैयार कर लिया है। इसी तरह हमने सारी रोटियों को बना के तैयार कर लेना है। गैस पे पहले हमने एक तवा रख दिया, तवा गर्म हो गया। इसके ऊपर एक रोटी को डाल देते हैं और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देते हैं। एक मिनट तक रोटी को ऐसी रहने दिया। एक मिनट बाद रोटी को हमने पलट देना है और दूसरी तरफ से भी लगभग एक से डेढ़ मिनट तक इसको पका के तैयार कर लेते हैं। ऐसे इसको अलट पलट के हमने दोनों तरफ से रोटी को सेक के तैयार कर लेना है। एक रोटी को बनने में लगभग तीन मिनट का समय लगेगा, लेकिन पूरी रोटी को गैस की मीडियम फ्लेम पे ये पका के तैयार करते हैं। missi roti थोड़ा सा मोटी होती है और रोटी अंदर तक अच्छी तरह से सेक जाए, इसके लिए हमने मीडियम फ्लेम पे ही पका के तैयार करना है। और इस तरह देखिए रोटी बन के तैयार हो गई है। दूसरी को भी इसके अंदर डाल देते हैं और इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी रोटियों को हमने सेक के तैयार कर लेना है। तैयार रोटी को एक प्लेट के अंदर निकाल के रख लेते हैं। रखने के बाद इसके ऊपर गर्म रोटी पे ही हमने मक्खन को लगा दिया। आप चाहे तो इसके ऊपर देसी घी भी लगा सकते हैं। ऐसी रोटी बनाते जाइए और इसके ऊपर रखते जाइए, मक्खन या देसी घी लगाते जाइए। ये रोटी गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप इस रोटी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपियाँ अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और मुझे कमेंट करके बताइएगा इस तरह आपने missi roti बनाई तो आपको कैसी लगी। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।